हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्निकल आरपी। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाल रंग के सब्सक्राइब पे क्लिक करके सब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि अगले आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। पिछले वीडियो में मैंने डिस्कस किया था jeevan ki utpatti evam jaiv vikas se sambandhit कुछ महत्वपूर्ण question और answer, जो कि अक्सर SSC, BPSC, UPSC, RAILWAY के एग्जाम में आते हैं। इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं कोशिका से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। इसे देखना ना इसे देखना ना भूलें। चलते हैं क्वेश्चन की ओर। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। पहला क्वेश्चन है, jaiv vikas, जैव कोशिका के किस कोशिकांग को ऊर्जा घर कहा जाता है? जैव कोशिका के किस कोशिकांग को ऊर्जा घर कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा घर कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को पावर ऑफ हाउस कहा जाता है। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाले पद का नाम क्रेब्स चक्र है। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी, एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाले पद का नाम क्रेब्स चक्र है। प्लाज्मा झिल्ली किस पदार्थ से बनी होती है? तो प्लाज्मा झिल्ली प्रोटीन और लिपिड से बनी होती है। प्लाज्मा झिल्ली दो लेयर में बनी होती है, एक लेयर प्रोटीन की होती है और दूसरी लेयर लिपिड की होती है। आगे चलते हैं। मानव शरीर किस अंग में लसिका पाई जाती है? मानव शरीर के किस अंग में लसिका पाई जाती है? प्लीहा, प्लीहा में लसिका पाई जाती है। किस जीव में लिंग गुणसूत्र नहीं पाए जाते हैं? किस जीव में लिंग गुणसूत्र नहीं पाए जाते हैं? तो वह है छिपकली। छिपकली में लिंग गुणसूत्र नहीं पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, जंतु कोशिका में, में अनुपस्थित होता है। जंतु, जंतु कोशिका में क्या अनुपस्थित होता है? कोशिका भित्ति। जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती है, cell वॉल नहीं होती है। आगे चलते हैं। पीतपिंड कहाँ पाई जाती है? पीतपिंड कहाँ पाई जाती है? पीतपिंड अंडाशय में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, परकर्मित कोशिका मृत्यु, परकर्मित कोशिका मृत्यु के कोशिकीय और आणविक नियंत्रण को क्या कहते हैं? परकर्मित कोशिका मृत्यु के कोशिकीय और आणविक नियंत्रण को क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं एपो, एपोस्ट, एपोस्टोसिस। एपोस्टोसिस। BIOLOGY में नाम थोड़ा जटिल होता है, इसे दो तीन बार रटने से याद हो जाएगा। एपो, एपोस्टोसिस। आगे चलते हैं।
केंद्रक के अतिरिक्त कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए उपस्थित होता है? केंद्रक के अतिरिक्त कोशिका के हरित लवक एवं माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए उपस्थित होता है। केंद्रक के अतिरिक्त कोशिका के हरित लवक और माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए उपस्थित होता है। अगला क्वेश्चन है, किसे कोशिका का पाचन थैली कहा जाता है? तो लाइसोसोम। लाइसोसोम को कोशिका का पाचन थैली कहा जाता है। आगे चलते हैं। मनुष्य के किस ऊतक में जन्म के पश्चात कोशिका विभाजन नहीं होता है? तंत्रिका तंत्रिका ऊतक। तंत्रिका ऊतक में जन्म के पश्चात विभाजन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा भाग पादप तथा जंतु कोशिका में पाया जाता है? तो कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव और केंद्रक, ये पादप तथा जंतु कोशिका में पाया जाता है। हाइपरप्लासिस, हाइपरप्लासिस का क्या अर्थ होता है? हाइपरप्लासिस का अर्थ होता है कोशिका के आकार में वृद्धि होना। कोशिका के आकार में वृद्धि होना हाइपरप्लासिस, हाइपरप्लासिया, हाइपरप्लासिया कहलाता है। आगे चलते हैं। जीन शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? जॉनसन के द्वारा। जीन शब्द का सबसे पहले प्रयोग जॉनसन के द्वारा किया गया था। रिवर्स प्रतिलेख, रिवर्स प्रतिलेख की khoj kisne की थी? टेमिन एवं बाल्टीमोर। टेमिन एवं बाल्टीमोर रिवर्स प्रतिलेख की खोज की थी। आगे चलते हैं। जब एक युग्म जीन दूसरे इकाई के प्रभाव को छुपाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रभाविता। जब एक जीन युग्म जीन दूसरे इकाई के प्रभाव को छुपाता है तो इस प्रक्रिया को प्रभाविता कहते हैं। आगे चलते हैं। कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव कहलाता है। यह किससे मिलकर बना हो, यह किससे मिलकर बनता है? यह जो है जीव द्रव कोशिका द्रव केंद्रक द्रव से मिलकर बनता है। कोशिका द्रव और केंद्रक द्रव से मिलकर बनता है। अगला है, कौन सा कोशिकांग प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करता है? तो राइबोसोम। राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करता है। अगला है, मानव मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या क्या है? छियालीस। मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या छियालीस होता है। आगे चलते हैं।
कौन सा तत्व पौधों की कोशिका भित्ति की संरचना का घटक है? कौन सा तत्व पौधों की कोशिका भित्ति की संरचना का घटक है? तो कैल्शियम, कैल्शियम। अगला है, सबसे छोटी सबसे छोटी जीवित कोशिका है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया सबसे छोटी जीवित कोशिका है। अगला क्वेश्चन, किसे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? तो जीव द्रव, जीव द्रव को जीवन का भौतिक आधार माना जाता है। आगे चलते हैं, कौन सा कोशिकांग केवल वनस्पति कोशिका में ही उपस्थित होता है? हरित लवक। हरित लवक केवल वनस्पति कोशिका में ही उपस्थित होता है। अगला क्वेश्चन है, द्विनाम पद्धति के जन्मदाता कौन थे? कैरोलस लीनियस। द्विनाम पद्धति के जन्मदाता कैरोलस लीनियस थे। आगे चलते हैं, दो कोशिकाओं के मध्य पदार्थों का आव-, आवगन, आवागमन किसके माध्यम से होता है? तो जीव, जीव द्रव तंतु के माध्यम से। दो कोशिकाओं के मध्य पदार्थों का आवागमन किसके माध्यम से होता है? तो जीव द्रव तंतु के माध्यम से। अगला क्वेश्चन है, किस तत्व के कोशिकाओं में एकत्रित होने वाला रंध्र खुल जाते हैं? किस तत्व के कोशिकाओं में एकत्रित होने वाला रंध्र खुल जाता है? यानी किस तत्व के कारण, यहाँ थोड़ा मिस्टेक है क्वेश्चन में, किस तत्व के कारण कोशिकाओं में एकत्रित होने वाला रंध्र खुल जाता है? तो पोटेशियम, पोटेशियम के कारण। अगला क्वेश्चन है, ट्रैफिक पुलिस की संज्ञा किस कोशिकांग को प्रदान की जाती है? किस कोशिकांग को ट्रैफिक पुलिस का नाम दिया जाता है? तो गोल्जी काय, गोल्जी काय को ट्रैफिक पुलिस की संज्ञा दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? प्लाज्मा झिल्ली लाइपोप्रोटीन, लाइपोप्रोटीन की बनी होती है। अगला है, प्लाज्मा झिल्ली की संरचना का यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल किस, किसने दिया था? रॉबर्टसन, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। प्लाज्मा झिल्ली की संरचना का यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल रॉबर्टसन ने उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में दिया था। कोशिका भित्ति होती है पारगम्य। कोशिका भित्ति पारगम्य होती है, अर्थात कोशिका भित्ति के द्वारा जल या कोई भी द्रव, द्रव पदार्थ इस पार से उस पार जा सकता है, इस, इसलिए यह पारगम्य होता है। चलते हैं आगे।
विश्व की sabse choti koshika, विश्व की sabse choti koshika है माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम। विश्व की सबसे छोटी कोशिका है माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम। आगे है विश्व की sabse bari koshika कौन सी है? तो शुतुरमुर्ग का अंडा की कोशिका, शुतुरमुर्ग के अंडे का कोशिका विश्व विश्व की sabse bari koshika होती है। आगे है मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका, तो मानव शरीर में सेरिबेलम की ग्रेन, ग्रेनुलर cell, सेली, सेरिबेलम की ग्रेनुलर cell सबसे छोटी कोशिका होती है मानव शरीर में। अगला क्वेश्चन है मानव शरीर की sabse bari koshika कौन सी है? मानव शरीर की sabse bari koshika अंडाणु, अंडाणु होता है, यह केवल स्त्रियों में होता है। आगे है मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका, तो न्यूरॉन, न्यूरॉन मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। आगे चलते हैं, पुरुषों में सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु, स्पर्म जो है पुरुषों में सबसे छोटी कोशिका होती है।